क्या आप कभी सोचे हैं कि आपके जीवन में कुछ चीज़ें क्यों बदलना मुश्किल हो जाता है? कुछ चीज़ें हम चाह के भी बदल नहीं पाते। क्या आप कभी ऐसे गोल सेट करने में असफल हुए हैं जिसे आप दिलो जान से हासिल करना चाहते थे? यदि ऐसा है तो आप इस दुनिया में अकेले नहीं हैं। अधिकांश लोग अपने लक्ष्यों को हासिल करने में फेल हो जाते हैं, क्योंकि वे लोग कुछ चीज़ें बिल्कुल गलत तरीके से करते हैं। उन्हें पता ही नहीं है कि चीज़ों को करना कैसे है। अगर आप बड़ा गोल सेट करते हैं तो 99.99% चांस है कि आप फेल हो जाएँगे, जो अक्सर आपके साथ होता भी है। न जाने अभी तक आपने कितने गोल बनाए होंगे, लेकिन उनमें से बहुत कम ही ऐसे गोल हैं जो कभी सक्सेस भी हो पाए होंगे। लेकिन क्या यह संभव नहीं है कि हम अपने लक्ष्य को हासिल कर सकते हैं और अपनी आदतों को बदल सकते हैं? क्या यह संभव नहीं है कि हम अपने जीवन को बेहतर बना सकते हैं? तो इस तरह के सारे प्रॉब्लम का सॉल्यूशन है आज का यह video atomic habits by James Clear. James Clear एक व्यवहार वैज्ञानिक हैं जो आदतों के विज्ञान और परिवर्तन की शक्ति के बारे में लोगों को सिखाते हैं। वीडियो में आगे बढ़ा जाए उससे पहले मैं आपको कुछ ऐसे लोगों के रिव्यू दिखाना चाहता हूँ जिन्होंने atomic habits को अपनाया और उनकी लाइफ बदल गई। इस बुक को पढ़ने के बाद उन्होंने जो एक्सपीरियंस किया वो इस रिव्यू में लिखा है, तो आप चाहे तो देख सकते हैं। चलिए फिर देखते हैं कि इस किताब में आखिर ऐसा है क्या जो करोड़ों लोगों की ज़िंदगी बदल दी और कैसे आप भी अपनी ज़िंदगी बदल सकते हैं। इस किताब का पहला पॉइंट है एटॉमिक हैबिट क्या है। सबसे पहले यह समझने की कोशिश करते हैं कि atomic habits होता क्या है। ऐसी छोटी छोटी आदतें जिन्हें हम नज़रअंदाज कर देते हैं, जिन्हें देखने पे लगता है कि यह तो हमारे कंट्रोल में है, भला इनसे हमें क्या प्रॉब्लम हो सकता है। एक पुरानी कहावत है कि एक एक बूंद पानी पहाड़ चीर सकता है, एक एक बूंद पानी सैलाब बना देता है। ऐसे ही ये छोटी छोटी आदतें एक टाइम बाद बड़े बदलाव का कारण बन जाती है। जब कोई नशेड़ी पहली बार नशा करता है तो उसे थोड़ा अच्छा फील होता है। जब वो दूसरी बार फिर से करता है तो लोग उससे कहते हैं यह अच्छा नहीं है, तुम मत करो, नहीं तो यह आदत लग जाएगी। लेकिन स्टार्टिंग में लगता है सब कंट्रोल में है, कभी वह नशे का आदी नहीं बनेगा ऐसा उसे फील होता है, लेकिन एक टाइम बाद वह उसे नहीं छोड़ पाता। आप अपनी सोसाइटी में ऐसे बहुत सारे लोगों को जानते होंगे जो किसी न किसी नशे के आदी हैं। वे लोग हायर एजुकेटेड हैं, फिर भी अपने नशे की लत को छोड़ नहीं पाते। स्टार्टिंग में हर छोटी छोटी आदतें बहुत आम होती है, लेकिन एक टाइम बाद बड़े परिवर्तन का कारण बन जाती हैं। लेकिन ये छोटी छोटी आदतें बुरी नहीं है अगर आप इन्हें अच्छे कामों को करने के लिए यूज करें तो। अगर आप चाहें तो किसी भी काम में, किसी भी फील्ड में दुनिया के एक ऐसे इकलौते व्यक्ति बन सकते हैं जो कोई सोच भी नहीं सकता। आप खुद बता सकते हैं इसके पावर को अगर आपको भी किसी चीज़ का लत लग चुकी है तो। स्टार्ट करने से पहले कि आपको लगा था कि आप उसके आदी हो जाएंगे, जैसा कि आज आपके साथ हो रहा है, नहीं ना? यह होती है छोटी छोटी आदतों का पावर। वीडियो में आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, आदतें बनती कैसे है। इस वीडियो का मेन मकसद यही है कि मैं आपको सिखा पाऊँ आदतें बनती कैसे है और कैसे आप अच्छी आदतें बना सकते हैं और अपने bad habits को रिप्लेस कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आखिर आदतें बनती कैसे हैं। किसी भी आदत को बनने से पहले उसे तीन स्टेप से होकर गुजरना होता है, जिसे आदत लूप कहते हैं। किसी भी आदत को बनने से पहले जो पहला स्टेप होता है वह होता है संकेत, यानी कि ट्रिगर।
ट्रिगर ही वह चीज़ होता है जो किसी भी आदत को शुरू करने का काम करता है। ट्रिगर यानी कि संकेत दो तरह के हो सकते हैं, एक इंटरनल जैसे कि भूख लगना, प्यास लगना या कोई भी अंदरूनी संकेत। दूसरा होता है एक्सटर्नल जैसे कि अलार्म का बजना, मोबाइल घड़ी का बजना या कोई भी बाहरी संकेत जिससे हमें किसी चीज़ को करने के लिए संकेत मिलता है। ट्रिगर की वजह से ही इंसान किसी काम को बार बार करने की कोशिश करता है। सेकेंड स्टेप होता है रूटीन। रूटीन वह कार्य होता है जो आदत को बनाता है। रूटीन एक शारीरिक क्रिया, एक मानसिक क्रिया या दोनों हो सकता है। तीसरा स्टेप है रिवॉर्ड। रिवॉर्ड किसी भी आदत को बनाने के लिए मजबूती देता है, यानी कि मोटिवेट करता है। रिवॉर्ड एक शारीरिक क्रिया, एक मानसिक क्रिया या एक इमोशनल रिवॉर्ड के रूप में भी शामिल हो सकता है। जैसे व्यक्ति किसी चीज़ को लेकर हमें हर्ट करता है तो हम बार बार खुद को साबित करने के लिए कुछ चीज़ें करने लगते हैं। चलिए इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लीजिए आपको सुबह जल्दी उठने की आदत बनानी है तो आप कुछ इस तरह से अपनी आदत लूप सेट करेंगे। सबसे पहली चीज़ ट्रिगर, यानी कि आप रोज़ सोने से पहले एक फिक्स टाइम का अलार्म सेट करेंगे जो हर रोज़ आपको एक फिक्स टाइम पे जगा देगा। मतलब कि जैसे अलार्म बजेगा तो आपको एक ट्रिगर मिलेगा कि मुझे अब उठ जाना है। सेकेंड स्टेप है रूटीन। अब आप हर रोज़ फिक्स टाइम पे जगने लगेंगे और जिस भी काम के लिए आप सुबह जल्दी उठने की कोशिश कर रहे थे वह करने की कोशिश करेंगे, जैसे कि या तो रनिंग या फिर कोई ऐसा इंपॉर्टेंट टास्क जो आप उस फिक्स टाइम से स्टार्ट करने का सोच रहे थे। तीसरा स्टेप रिवॉर्ड। अगर किसी दिन आप उठने से हिचकिचाते भी हैं तो आप याद करेंगे कि आप सुबह उठना क्यों चाहते थे। मतलब कि आपके अंदर एक मोटिवेशन मिलेगा कि मैं सुबह इसलिए उठना चाहता था ताकि मैं वो अपना पर्टिकुलर काम कर सकूं या रनिंग कर सकूं या जो भी आपका रूटीन था उसे फॉलो कर सकूं। जिस भी मकसद से आप अलार्म सेट कर रहे थे वो सारी चीज़ें याद करेंगे और आपको मोटिवेशन मिलेगा। मतलब कि आप वो रिवॉर्ड याद करेंगे जिसके लिए आप यह सारी चीज़ें करना चाह रहे थे और धीरे धीरे आपकी आदत बन जाएगी। आप कौन सी आदत बनाने वाले हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो में आगे बढ़ते हैं अगले पॉइंट की तरफ, identity based habit. Identity based habit ऐसी habits होती हैं जिन्हें कोई इंसान आदतों के रूप में बनाने की कोशिश नहीं करता, बल्कि खुद को एक ऐसे व्यक्ति के रूप में देखता है जो वह बनना चाहता है। वह आदतों को बनाने पे अपना ध्यान नहीं देता, बल्कि खुद को एक ऐसी पर्सनालिटी, एक ऐसा व्यक्ति बनाने पे ध्यान देता है जो वह बनना चाहता है, और उसकी आदतें खुद ब खुद उस व्यक्ति के जैसा बन जाती है। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपको एक प्रोफेसर बनना है तो आप उस प्रोफेसर के जैसा हरकतें शुरू कर देंगे, आप न्यू न्यू नॉलेज explore करेंगे और नए से नए टॉपिक को समझने की कोशिश करेंगे और बहुत ही जल्दी उस प्रोफेसर के जैसा बन जाएंगे। अब क्या हुआ कि आपने किसी आदत को बनाने की कोशिश नहीं की, बल्कि अपने आप को ही उस प्रोफेसर के जैसा बनाने की कोशिश की, और उस प्रोफेसर के जैसा बनने की वजह से अब वो प्रोफेसर जो जो चीज़ें कर रहा था वो चीज़ें ऑटोमेटिकली आप करने लगेंगे और आप न चाहते हुए भी अपने उन habits को छोड़ देंगे जिसकी वजह से आप प्रेजेंट टाइम में जैसे थे और आप फ्यूचर टाइम में जैसे बन गए हैं। तो आइडेंटिटी बेस्ड habits का बस इतना सा मतलब है, अगर आप कुछ बनना चाहते हैं तो पूरी तरह से उसमें ही जीना शुरू कर दीजिए, वैसा ही फील करना शुरू कर दीजिए और आपकी आदतें अपने आप रिप्लेस हो जाएंगी उस नए पर्सनालिटी के रूप में। तो यह होती है आइडेंटिटी बेस्ड habits. तो मुझे उम्मीद है कि आपने यह सारी चीज़ें समझ लिए होंगे और आप अपना कौन सा habits बनाने वाले हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। मैंने ब्रेकअप के ऊपर से एक video बनाया है जो आपका हेल्प करेगा यह समझने में कि आखिर ब्रेकअप हो क्यों रहा है। अगर आप भी रिलेशनशिप में हैं तो यह आपका बहुत हेल्प करेगा आपको यह समझने में कि आखिर आपके साथ यह कैसे हुआ या फिर कैसे हो सकता है, ताकि आप पहले ही सतर्क हो जाएं और वह सारी चीज़ें ना करें। आप चाहें तो video को देख सकते हैं ताकि आपका भी हेल्प हो जाए और आप ब्रेकअप से बच जाएं।